नमस्कार दोस्तों, भारत सरकार द्वारा ayushman card बनाने की जो प्रक्रिया है बेहद आसान कर दी गई है, क्योंकि अब वो हर एक लोग ayushman card बना सकते हैं जिनका इस लिस्ट में नाम है। इसके लिए नहीं आपको किसी सीएससी सेंटर पे जाना होगा, नहीं किसी हॉस्पिटल में जाना होगा। इसके लिए आपके पास अगर मोबाइल है तो आप बड़े ही आसानी से ये सारी काम को खुद कर सकते हैं घर बैठे। इसकी पूरी प्रक्रिया हम आपको बताएंगे। अगर किन्हीं लोगों का ayushman card पहले से ही बना है, वो चाहते हैं कि हमारे फैमिली मेम्बर में जितने लोग हैं उनका नाम ऐड करना, तो उनका नाम भी आप ऐड कर सकते हैं। तो ये सारी प्रक्रिया समझने के लिए video को आपको पूरा देखना होगा। Video अगर पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी इस तरह का video होगा आपको मिल सकेगा। चलते हैं अपने स्क्रीन पर और पूरी प्रक्रिया बताते हैं कि ayushman card कैसे बनाना है, कैसे डाउनलोड करना है, कैसे फैमिली मेम्बर का नाम उसमें ऐड करना है। ayushman card बनाने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल या लैपटॉप में जो भी ब्राउज़र है उसे ओपन करेंगे। ये काम आप मोबाइल या लैपटॉप दोनों से कर सकते हैं। गूगल में सर्च करना है online update S T M dot com लिखकर आपको सर्च करना है। ध्यान रखें online update S T M website पर ही आएंगे। यहाँ पे आपको सर्च का ऑप्शन मिलता है, सर्च वाले में आपको क्लिक करना है। इस सर्च वाले बॉक्स में ayushman card आईडी लिखकर आपको सर्च कर देना है। जैसे ही ये लिखकर सर्च करेंगे आपके सामने ये नया पोस्ट आएगा, ayushman card आईडी registration 2022। आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इस Website पे आ जाएंगे जिसमें सारी प्रोसेस बताई गई है ayushman card को लेकर। तो ये सारी प्रोसेस आप जान सकते हैं। और यहाँ पे आईडी आपको कैसे लेना है इसके लिए हमने एक video बनाए थे, उस video का अगर हो सकता है आपने देखा होगा, नहीं देखा होगा तो इस video को देखिए और आईडी यहाँ से बिल्कुल फ्री में बना लीजिए। अब आईडी बनाने के बाद आगे की जो प्रोसेस है यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलता है ayushman card registration. आप इस वाले पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो भी आईडी आपने बनाया था, जो भी नंबर आपने दिया था वो नंबर डालें और यहाँ पे ऑप्शन मिलता है साइन इन का, साइन इन वाले पे क्लिक करें। इस प्रकार एक वेरीफाई का ऑप्शन आएगा, आप इस पर क्लिक कर देंगे और एक ओटीपी आपको नंबर पे मिलेगा जो आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त जो आईडी आपने बनाया था, जो मोबाइल नंबर दिया था उस पर, उस ओटीपी को दर्ज करें, वैलिडेट वाले पे क्लिक करें। इस प्रकार ओटीपी आपका वेरीफाई सक्सेसफुल होता है, ओके वाले पे क्लिक करें। इस प्रकार लोडिंग लेगा, थोड़ा सा वेट करेंगे। उसके बाद इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है apply and download Ayushman card, जिससे आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई अभी फिलहाल इतने सारे स्टेट का हो रहा है, हो सकता है इसमें आपका स्टेट का नाम नहीं हो तो आपको इंतजार करना है। आपका स्टेट का नाम वन वीक बाद हो सकता है ऐड हो जाए, क्योंकि ये नया पोर्टल है, अभी कुछ ही स्टेट को मौका दिया गया है। आने वाले कुछ ही दिनों में सभी स्टेट को यहाँ पर ऐड कर दिया जाएगा। तो आप अपना सिंपली स्टेट सेलेक्ट करें, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा आप अपना यहाँ से डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करें, जो भी ब्लॉक होगा ब्लॉक सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद जो भी आपका विलेज होगा यहाँ से विलेज सेलेक्ट करेंगे। अब इस लिस्ट में पहले आपको नाम देखना है। इस लिस्ट में अगर आपका नाम है तभी आपका ayushman card बनेगा, नाम नहीं है तो आपका ayushman card नहीं बनेगा। इस चीज़ को खास ध्यान रखिए, क्योंकि अभी ऐड करने का जो है ऑप्शन यहाँ पे ऐड नहीं किया गया, आप देख सकते हैं सिर्फ अभी बनाने और डाउनलोड करने का ऑप्शन ऐड किया गया है। जिनका नाम इस लिस्ट में नहीं है उनका नाम जोड़ने का ऑप्शन हो सकता है गवर्नमेंट इस पोर्टल में एक लिंक दे तो वो अलग की बात है, लेकिन अभी तक जो अपडेट है इसमें नहीं दिया गया है। अब खोजना कैसे है समझिए, आप चाहे तो अपना नाम डायरेक्ट खोज सकते हैं। जैसे जो भी आपका नाम है नाम डालेंगे, नाम डालने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है व्यू का, व्यू वाले पे एक बार क्लिक करेंगे तो इस प्रकार उनका जो भी डिटेल है आपके सामने खुल के आएगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले पे क्लिक करना है। हो सकता है किन्हीं का अगर इस लिस्ट में नाम खोजने में समस्या हो रहा है तो आप यहाँ पे ऐसे भी खोज सकते हैं कि आप चाहे तो डायरेक्ट अपना ration card number, mobile number डाल के भी खोज सकते हैं। वो खोजने के लिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है P M J A Y scheme, आप इस वाले पे क्लिक करेंगे, ऑप्शन मिलता है apply Ayushman card through state scheme, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करेंगे। यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है, अपना जो भी स्टेट होगा स्टेट अपना सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप खोजने का ऑप्शन है, आप चाहे तो राशन कार्ड, मोबाइल नंबर या जो लोग लेबर कार्ड जिनका बना है वो भी बना सकते हैं। तो जैसे अगर राशन कार्ड से खोजना है तो राशन कार्ड सेलेक्ट करें, अपना जो भी डिस्ट्रिक्ट है आप डिस्ट्रिक्ट अपना सेलेक्ट करें, राशन कार्ड नंबर डालें और उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है गेट डाटा, आप इस पर क्लिक करें तो उनका डिटेल आपको नीचे दिखा देगा। तो आप यहाँ से भी आपको अप्लाई करने का ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद इस प्रकार का डैशबोर्ड आएगा, आपको नेक्स्ट वाले पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्लियर किया जा रहा है कि enter your detail as per Aadhaar, यानी आधार पे जो भी डिटेल है आपका वही डिटेल आपको डालना है। जैसा आपका जो भी नाम है, नाम इस बॉक्स में डालेंगे, गार्जियन का जो भी नाम है आधार कार्ड पे अंकित वो नाम डालेंगे, आपका जो भी जेंडर है आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि के वाई सी जब भी, भी होता है तो आपके आधार कार्ड के अकॉर्डिंग ही होगा, चाहे औंठा से करें या ओटीपी के माध्यम से करें या आईडी के माध्यम से करें या फेस के माध्यम से करें, तो आप अपने अकॉर्डिंग देखें। जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा, यहाँ से कैलेंडर खुलता है, अपना ईयर सेलेक्ट करें, मंथ सेलेक्ट करें और डेट सेलेक्ट करें। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर जो भी है आप मोबाइल नंबर डालें, यहाँ पर जो भी पिन कोड आपके एरिया का होगा वो डालें, आधार नंबर डालें और यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है कि ऑथेंटिकेशन किस माध्यम से करना चाहते हैं। तो हम आपको कहीं जाए यानी आप घर बैठे करना चाहते हैं तो आप चाहे तो ओटीपी के माध्यम से सिलेक्ट करें, जो कि आधार आपका लिंक होना चाहिए तभी आप ये ऑप्शन को सिलेक्ट करिएगा। अगर आपका लिंक नहीं है, किसी कस्टमर का बना रहे हैं उसका लिस्ट में नाम है, तो फिंगर सेलेक्ट कर लीजिए, फिंगर के माध्यम से भी आप कर सकते हैं। उसके बाद उनका ऑथेंटिकेशन करें पहले, उसके बाद कस्टमर का जो भी नंबर होगा उस पर ओटीपी जाएगा, ये भी बता दिया जाएगा कि कौन से नंबर है। उसके बाद नेक्स्ट का ऑप्शन है, नेक्स्ट वाले पे आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद केवाईसी डिटेल में जो भी उनका आधार कार्ड पर डिटेल होगा उसके अकॉर्डिंग सारे जानकारी आ जाएगा। आपको ई के वाई सी के लिए हो चुका है, आप नेक्स्ट वाले पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने रिव्यू देखने को मिलेगा, जिसमें आप नीचे देखेंगे तो आपका के वाई सी ओ टी पी के माध्यम से हुआ, जो माध्यम से हुआ होगा उसके सामने टिक आउट इस प्रकार होगा। उसके बाद टर्म को एक्सेप्ट करना है। यहाँ से आप चाहे तो कोई एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट आप लगा सकते हैं। सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में आप चाहे तो आधार कार्ड, राशन कार्ड कुछ भी आप लगा दें ताकि आपका जो ayushman card है जल्दी अप्रूवल हो जाए।
उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है फिनिश का, आप फिनिश वाले पे क्लिक करें। थोड़ा सा लोडिंग लेगा, आपका डिटेल अपडेट होगा, इसमें आपको वेट करना है, किसी भी प्रकार की छेड़छाड़ आपको नहीं करना है। इस प्रकार एक मैसेज आ जाएगा कि beneficiary E K Y C have been successful complete. आपका रेफरेंस नंबर यहाँ पे मिलेगा, इस रेफरेंस नंबर को आप कॉपी जरूर कर ले and P M J A Y I D जो है आपको यहाँ पे मिलता है, तो इस दोनों को कॉपी कर ले या हो सके इस पेज को आप प्रिंट कर ले। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है बैक सर्च, आप इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपको अप्लाई करने के बाद एक बार आपको चेक जरूर कर लेना है कि अब आपका लिस्ट में नाम जो दिखा रहा था अब क्या दिखा रहा है। जैसे हमने जो, अ, सर्च किया था, जिनके नाम से बनाया था उनका नाम फिर से हम यहाँ पे सर्च करते हैं। जैसे विक्रम कुमार के नाम से हमने बनाया था, तो यहाँ पे पहले not card not made दिखाया दे रहा था, लेकिन अभी यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि इन प्रोसेस, यानी आपका जो कार्ड है प्रोसेस में है। जब यहाँ से वेरीफाई होगा, जब आपका कार्ड बनेगा तो यहीं पे आपको व्यू का ऑप्शन मिलेगा, व्यू वाले पे आप क्लिक करेंगे, आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और सेंड ओटीपी पे करके आप अपना कार्ड को डाउनलोड भी कर सकते हैं। या ऐड मेंबर आपको करना है तो यहाँ पे ऑप्शन मिलता है ऐड मेंबर, इस पर आप क्लिक करेंगे। ओटीपी डालने के बाद प्रोसीड का ऑप्शन मिलता है, आप इस वाले पे क्लिक करेंगे। इस प्रकार आपके फैमिली में जितने सारे मेंबर होंगे सारे का लिस्ट आ जाएगा। अगर मान लीजिए आप उनमें से और लोगों को जोड़ना चाहते हैं, जैसे अगर आप अपने पिताजी का भी इसमें बनाना चाहते हैं या इसमें से जितने सारे लोग हैं सभी का बनाना चाहते हैं, तो एक बार में एक लोगों का, जैसा अगर मान लीजिए किन्हीं का बनाना है तो उनका एक बार क्लिक करें, फिर यहाँ से आपको नेक्स्ट वाले पे क्लिक करना है, फिर उनका सारा डिटेल आपको फिलअप करना है, जो कि जिस अनुसार हमने बताया उस अकॉर्डिंग आपका सारा फैमिली को ऐड करके, जहाँ से ऐड करना हमने आपको बताया, ऐड करके उनका भी बना सकते हैं। उसके बाद आपके फैमिली का जो ई के वाई सी होगा वो कंप्लीट होगा, फिर आपका इस प्रकार प्रीव्यू आएगा और उनका भी एक रेफरेंस नंबर मिलेगा, उसको भी आपको संभाल कर रखना है। तो इस प्रकार आप बड़े ही आसानी से जो है आप ayushman card बना सकते हैं, फैमिली मेंबर का नाम ऐड कर सकते हैं और उससे डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी पूरी प्रक्रिया हमने आपको इस video में बताया। अगर इसके अलावा भी कोई डाउट है, कन्फ्यूजन है, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।